नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका practical technician चैनल में। आज का टॉपिक है plate heat exchanger के बारे में, जिसको एक हीट एक्सचेंजर की कैटेगरी में भी रखा जाता है। तो हम इस वीडियो में plate heat exchanger के ऊपर बात करेंगे, देखेंगे इसका स्ट्रक्चर कैसा है, कैसे इसके अंदर के जो पार्ट्स हैं वो वर्क करते हैं या इसका वर्किंग प्रिंसिपल कैसा होता है। वीडियो में आगे चल के मैं आपको एक एनिमेशन के थ्रू समझाऊंगा कि इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल है वो कैसा होता है। तो plate heat exchanger medium lower heat exchanger है। इस वीडियो में हम इसका पूरा एनालाइज करने वाले हैं, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा जिससे कि आपको ये वीडियो समझ में आ सके। plate heat exchanger का वर्किंग प्रिंसिपल जानने से पहले हमको ये जानना ज़रूरी है कि plate heat exchanger होता क्या है। What is plate heat exchanger? तो plate heat exchanger एक लोअर मीडियम कैपेसिटी की हीट ट्रांसफ़र की डिवाइस है, जैसे मैंने आपको पहले बताया था, जिसमें हम दो फ्लूइड्स का यूज़ करते हैं, एक हॉट होगा और एक ठंडा फ्लूइड, तरल पदार्थ जिसे हम कहते हैं। इसका यूज़ हम रेफ्रिजरेंट या वाटर, वो फ्लूइड कोई कोई सा भी हो सकता है, चाहे वो रेफ्रिजरेंट हो, वाटर, ऑयल, गैसेस, कुछ भी हो सकता है। और उसका यूज़ हम चिलर्स में भी, बॉयलर्स, केमिकल डिवाइसेस, किसी में भी कर सकते हैं। तो इसमें दो फ्लूइड्स का यूज़ करके उनके बीच में हीट को एक्सचेंज कराया जाता है, इसलिए इसको हीट एक्सचेंजर भी कहते हैं। plate heat exchanger इसलिए कहा जाता है क्योंकि जो मीडियम होता है इसमें हीट को एक्सचेंज करने का, वो एक मेटल प्लेट होती है। तो जैसे कि आप ये थ्री डी मॉडल देख पा रहे हैं, इसमें जो ब्लू कलर के आपको फ्रेम दिख रहे हैं, इसी के बीच में कई सारी प्लेट्स को एक साथ अरेंज करके इन दोनों फ्रेम के बीच में टाई बार्स के थ्रू सील कर दिया जाता है। तो इसके हर एक पार्ट का एनालाइज करेंगे कि देखेंगे कौन कौन सा पार्ट कैसा वर्क करता है और इसकी पोजीशन क्या होती है plate heat exchanger system में। तो एक छोटा सा ओवरव्यू ले लेते हैं। तो जैसे मैंने आपको बताया, दो फ्रेम्स होते हैं, स्टार्टिंग और एंड फ्रेम। स्टार्टिंग फ्रेम पे चार पोर्ट रहते हैं, जिससे दो दोनों फ्लूइड इंटर और एग्जिट करते हैं, और ये फ्लूइड्स मेटेलिक प्लेट जो हीट एक्सचेंजर का एक एरिया होता है वहाँ जाके अपनी हीट को ट्रांसफ़र करते हैं एक दूसरे में, जिससे कि हॉट फ्लूइड वार्म फ्लूइड में कन्वर्ट हो जाता है और वहीं जो कोल्ड फ्लूइड होता है उसकी जो ठंडक है थोड़ी कम हो जाती है और वो नॉर्मल या लो कोल्ड फ्लूइड में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरीके का कुछ इसका वर्क होता है। तो कुछ मेन पार्ट्स भी हैं इसमें, जैसे कि प्लेट है, इसका फ्रेम है, इनलेट आउटलेट के पोर्ट हैं, इसको भी जान लेते हैं एक बार डिटेल में। तो अब इसके स्ट्रक्चर के बारे में जान लेते हैं। तो ये कुछ इस स्क्रीन पे आपको इसके कुछ पार्ट्स दिख रहे हैं, जैसे कि number one and number two इसके स्टार्टिंग और एंड के फ्रेम कवर हैं, जिससे मैंने आपको बताया था इनलेट और आउटलेट के चार पोर्ट कनेक्टर रहते हैं, जिससे फ्लूइड इंटर और एग्जिट करता है। तो इसी के बीच में जो मेटल प्लेट्स होती हैं वो प्रेस्ड करके या दबा दी जाती हैं।
दूसरा है tie bar. Tie bar frame और मेटल जो प्लेट्स होती हैं उसको आपस में कनेक्ट करके या जोड़ के रखने का काम करता है, जैसे कि आप स्क्रीन पर नीचे देख पा रहे थे। मेटल प्लेट्स एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट हिस्सा है पूरी पीएचई सिस्टम का। आप स्क्रीन पे ये मेटल प्लेट देख पा रहे हैं, तो ये एक बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हिस्सा है क्योंकि ये दो फ्लूइड्स के बीच में एक एक माध्यम बनता है, एक मीडियम बनता है हीट एक्सचेंज करने का। मेटल प्लेट का जो सरफेस होता है वो फ्लूइड्स के लिए रेजिस्टेंस क्रिएट करता है, जिससे कि उसका प्रेशर ड्रॉप होता है। प्रेशर ड्रॉप होने से फ्लूइड्स का टेम्परेचर ड्रॉप होता है। इसको आगे चल के और डिटेल में जानेंगे, तब तक के लिए इसका तीसरा पार्ट देख लेते हैं। तीसरा पार्ट है इसका इनलेट और आउटलेट के पोर्ट्स। जैसे मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, जो इसका स्टार्टिंग फ्रेम होता है उस पर चार पोर्ट्स लगे रहते हैं, जिससे कि फ्लूइड इंटर करता है और पीएचई सिस्टम से बाहर निकलता है। तो ये चार पोर्ट्स का काम फ्लूइड को अंदर ले जाना और सिस्टम से बाहर लाना है। पीएच सिस्टम में बाकी बचे सारे पार्ट्स सिस्टम को सपोर्ट देने का काम करते हैं, जैसे कि top carrying bar metal plates को सपोर्ट देता है, एंड सपोर्ट, बॉटम बार, ये सारे सपोर्टिंग पार्ट्स हैं पीएच सिस्टम के। तो चलिए दोस्तों, अब पीएचई सिस्टम में हीट ट्रांसफ़र की जो प्रोसेस होती है उसको समझ लेते हैं। तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, इसमें एक हॉट फ्लूइड और एक कोल्ड फ्लूइड अपनी हीट को आपस में साझा करते हैं या कम एक दूसरे को ट्रांसफ़र कर देते हैं, जिससे कि इनका टेम्परेचर है वो चेंज हो जाता है। तो जैसे पीएचई सिस्टम में ऊपर के पोर्ट से जब हॉट फ्लूइड इंटर करता है, वो मेटल प्लेट के थ्रू नीचे डाउनवर्ड की तरफ आता हुआ पीएचई सिस्टम से जब बाहर निकलता है, उसका जो टेम्परेचर है वो कम हो गया होता है। दूसरी तरफ वहीं जब सेकंड फ्लूइड जो कोल्ड फ्लूइड है वो इंटर करता है और मेटल प्लेट्स के थ्रू ऊपर की तरफ आते हुए जब वो पीएचई सिस्टम से बाहर निकलता है, तब उसका जो टेम्परेचर है वो थोड़ा बढ़ गया होता है। तो ये दोनों हीट ट्रांसफ़र की प्रोसेस से होता है, जिससे कि इन दोनों का जो टेम्परेचर है वो चेंज हो चुका होता है। तो इसमें एक और चीज़ मैटर करती है, वो है जो फ्लूइड है वो किस डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है, क्या वो काउंटर फ्लो है या वो पैरेलल फ्लो में डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। तो ये आगे चल के हमें अभी जानेंगे कि क्या होता है काउंटर फ्लो और क्या होता है पैरेलल फ्लो। तो इन दोनों फ्लूइड्स के बीच में जब हीट ट्रांसफ़र होती है तो इनका जो टेम्परेचर है वो कम और ज़्यादा हो चुका होता है। जैसे कि हॉट फ्लूइड की कंडीशन में क्या होता है, जब वो इंटर कर रहा होता है और जब वो एग्जिट करता है तो उस वो अपनी जो हीट है वो कोल्ड फ्लूइड को दे देता है, जिससे कि वो थोड़ा ठंडा हो जाता है। और वहीं कोल्ड फ्लूइड अपनी हीट या जो ठंडक है वो हॉट फ्लूइड को दे देता है और थोड़ा गर्म हो जाता है। तो इस तरह की जो प्रोसेस है पीएचई सिस्टम में कंप्लीट होती है, जिससे कि हीट ट्रांसफ़र की जो प्रोसेस है पूरी हो जाती है और इनका टेम्परेचर बढ़ जाता है।
तो जैसे कि आपको पता है कि दो फ्लूइड एक साथ पीएचई सिस्टम में रन करते हैं, तो इन दोनों को मिक्स ना होने के लिए इनको अल्टरनेटली प्लेट में अरेंज किया जाता है। जैसे कि आप ये प्लेट का पैटर्न देख पा रहे हैं, एक प्लेट छोड़ के जो फ्लूइड होता है वो रन करता है, जैसे कि hot fluid, cold fluid, hot fluid, cold fluid. तो ये एक पैटर्न है कि एक एक प्लेट छोड़ के दोनों फ्लूइड रन करते हैं, जिससे कि ये मिक्स ना हो पाए और अपनी हीट को अच्छे से ट्रांसफ़र कर पाए। तो स्टार्टिंग प्लेट और एंड प्लेट को छोड़ के बीच की जितनी प्लेट हैं वो सारी अल्टरनेटली पैटर्न में जुड़ी होती हैं, जिसमें फर्स्ट प्लेट में अगर हॉट फ्लूइड है तो सेकंड प्लेट में कोल्ड फ्लूइड रन करेगा, फिर उसी तरह तीसरे प्लेट में हॉट फ्लूइड, फिर चौथे में कोल्ड फ्लूइड। तो इस तरह का कुछ पैटर्न होता है जिससे कि दोनों फ्लूइड आपस में मिक्स नहीं होते हैं। plate heat exchanger में हीट ट्रांसफ़र की जो साइकिल है उसमें दो फैक्टर्स बहुत ज़्यादा इफेक्ट डालते हैं, या ये कह लीजिए पीएचई सिस्टम के कुछ ऐसे पार्ट्स जिनकी क्वांटिटी और क्वालिटी के कम ज़्यादा होने पर हीट ट्रांसफ़र की साइकिल में असर पड़ता हो। तो पहला जो फैक्टर है वो है स्ट्रक्चर और क्वांटिटी ऑफ मेटल प्लेट्स। दूसरा फैक्टर है flow of fluid in P H E system. तो ये दोनों एक ऐसे फैक्टर हैं जिसके चेंज होने पे जो हीट ट्रांसफ़र की साइकिल है पीएचई सिस्टम में उस पर असर पड़ता है, चाहे वो मेटल प्लेट के स्ट्रक्चर या क्वांटिटी की बात हो, चाहे वो फ्लूइड की डायरेक्शन या फ्लो की बात हो। तो ये जो दोनों फैक्टर हैं इनके चेंज होने पे हीट ट्रांसफ़र की साइकिल में कुछ चेंजेस आते हैं। तो जो पहला फैक्टर है जो हीट ट्रांसफ़र की साइकिल को इफेक्ट डालता है वो है मेटल प्लेट। बहुत ही इंपॉर्टेंट हिस्सा है पीएचई सिस्टम का। ए बी सी डी, ये जो आप पॉइंट देख पा रहे हैं ये फ्लूइड के इंटर और एग्जिट करने का रास्ता है, जो कि सेम एज फ्रेम की तरह होता है, जो कि आपको मैंने स्टार्टिंग में दिखाया था। सारे मेटल प्लेट में ऐसा ही चार पोर्ट होते हैं जिससे फ्लूइड इंटर और एग्जिट करता है। दूसरा गैस्केट पैटर्न। दूसरा जो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है मेटल प्लेट का वो है गैस्केट, जो कि दो फ्लूइड को आपस में मिक्स होने से रोकती है और मेटल प्लेट की जो सरफेस होती है उस पर फ्लूइड के आने और जाने का एक रास्ते का पैटर्न बनाती है। तो गैस्केट के होने से दो फ्लूइड्स आपस में मिलते नहीं हैं, मिक्स नहीं होते हैं, और दूसरा जो एरिया है फ्लूइड के आने और जाने का वो फिक्स्ड हो जाता है। गैस्केट एक बॉर्डर का काम करती है जिससे कि रेफ्रिजरेंट इससे बाहर ना जा पाए। तो जैसे कि आपको पता है दोनों फ्लूइड एक साथ रन करते हैं पीएचई सिस्टम में, तो गैस्केट मेटल प्लेट में ऐसा अरेंजमेंट करती है जिससे कि एक प्रकार का फ्लूइड एक ही प्लेट पे इंटर कर पाए, दूसरा फ्लूइड उस प्लेट के अंदर या उस सरफेस पे इंटर ना कर पाए, जिससे कि मिक्सिंग ना हो पाए। तो जैसे कि आप ये अंडरलाइन करे वाले एरिया देख रहे हैं, ये है डबल लेयर शील्ड एरिया, जिससे कि जो फ्लूइड है, दूसरा टाइप का जो फ्लूइड है वो इंटर नहीं कर पाता है हमारी मेटल प्लेट के सरफेस पे। तो गैस्केट का ये फायदा है कि दो फ्लूइड आपस में मिक्स नहीं हो पाते हैं और ये एक बॉर्डर क्रिएट करती है।
हीट ट्रांसफ़र एरिया, जहां पर फ्लूइड्स अपनी हीट ट्रांसफ़र कर देते हैं इस मेटल प्लेट को, या इस मेटल प्लेट के जरिए अपनी हीट को ट्रांसफ़र करते हैं फ्लूइड्स। मेटल प्लेट्स को कुछ सीरीज में इस तरीके से अरेंज किया जाता है जिससे कि दोनों फ्लूइड्स अलग अलग मेटल प्लेट्स में फ्लो कर पाएँ। अगर हमारी किसी एक मेटल प्लेट पे हॉट फ्लूइड का फ्लो है तो उसी के बैक साइड वाली जो पीछे वाली मेटल प्लेट होगी उस पे कोल्ड फ्लूइड का फ्लो रहता है। तो जो हीट ट्रांसफ़र का एरिया है मेटल प्लेट में वो ज़्यादा देर तक कांटेक्ट में रहता है फ्लूइड्स के साथ, और मेटल प्लेट का जो आगे का सरफेस होता है उसका जो डिज़ाइन है कुछ कॉरुगेटेड टाइप का होता है। कॉरुगेटेड लहरदार रास्ता, जैसे आपने पानी में लहरें देखी होंगी, कुछ इस तरीके का होता है। कॉरुगेटेड सरफेस से रेजिस्टेंस क्रिएट होता है जिससे कि फ्लूइड का जो प्रेशर है वो ड्रॉप होता है। प्रेशर ड्रॉप होने से फ्लूइड का टेम्परेचर ड्रॉप होता है। और एक और कारण है कॉरुगेटेड सरफेस को चूज़ करने का, वो इसलिए क्योंकि जो कांटेक्ट है फ्लूइड और मेटल प्लेट के बीच में उसका टाइम बढ़ जाता है और हीट ट्रांसफ़र की जो एफिशिएंसी है वो भी बढ़ जाती है। तो मेटल प्लेट की जो सरफेस है उसका डिज़ाइन चेंज करके हम हीट के ट्रांसफ़र होने की कैपेसिटी या एफिशिएंसी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो आप स्क्रीन पे कई टाइप की जो मेटल प्लेट्स हैं या सरफेस डिज़ाइन है वो देख पा रहे हैं। इनका यूज़ अलग अलग कैपेसिटी के लिए किया जा सकता है।
तो अब बात कर लेते हैं दूसरा फैक्टर जो है फ्लो ऑफ फ्लूइड, जो कि हीट ट्रांसफ़र की साइकिल को इफेक्ट डालता है। तो इसमें तीन फ्लो हैं, parallel flow, counter flow, cross flow. तो पैरेलल फ्लो क्या होता है? जब हम दोनों फ्लूइड्स को सिस्टम में एक ही डायरेक्शन में रन कराते हैं, जब दोनों फ्लूइड एक ही साथ इंटर करते हैं, एक ही साथ का मतलब है अलग अलग पोर्ट से बट एक ही डायरेक्शन में इंटर करते हैं, ऐसे फ्लो को हम कहते हैं पैरेलल फ्लो। ऐसे फ्लो में दोनों फ्लूइड एक ही डायरेक्शन में फ्लो करते हैं। जबकि काउंटर फ्लो इसके अपोजिट होता है, इसमें दोनों फ्लूइड एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो करते हैं, चाहे वो पीएचई सिस्टम में इंटर करने की बात हो, चाहे वो मेटल प्लेट प्लेट में फ्लो करने की बात हो, दोनों में ये एक दूसरे के अपोजिट रन करते हैं।
क्रॉस फ्लो कुछ सिमिलर है हमारे एयर कूल्ड कंडेंसर में जो हीट ट्रांसफ़र की साइकिल होती है उसकी तरह। जैसे उसमें रेफ्रिजरेंट की हीट एयर द्वारा निकाली जाती है, एब्जॉर्ब करी जाती है, उसी तरह क्रॉस फ्लो में किसी भी फ्लूइड की जो हीट है वो एयर के थ्रू निकाली जाती है। तो चलिए इसको और अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं। तो जो दो कॉमनली यूज़ होने वाले फ्लो हैं वो है काउंटर और पैरेलल। काउंटर इसमें ज़्यादा इफेक्टिव है। तो आप सामने देख पा रहे हैं दो मेटल प्लेट हैं। आप काउंटर फ्लो में देखिए कोल्ड फ्लूइड और हॉट फ्लूइड जो है वो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो कर रहा है। वहीं जो पैरेलल फ्लो है वहाँ पर कोल्ड फ्लूइड और जो हॉट फ्लूइड है वो एक ही डायरेक्शन में मूव कर रहा है या फ्लो कर रहा है।
तो इन दोनों में डिफरेंस बस इतना ही है, जो दोनों फ्लूइड है उनका डायरेक्शन अलग अलग होता है। पैरेलल फ्लो के मुकाबले काउंटर फ्लो ज़्यादा इफिशिएंट होता है, क्योंकि काउंटर फ्लो में जो फ्लूइड है वो कम एरिया में ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस क्रिएट कर पाते हैं मुकाबले पैरेलल फ्लो के। तो जो हीट ट्रांसफ़र की जो प्रोसेस होती है वो डिपेंड करती है हमारे टेम्परेचर डिफरेंस पे। जितना ज़्यादा टेम्परेचर डिफरेंस होगा हीट ट्रांसफ़र उतने अच्छे से ही होगी। तो दो कोल्ड फ्लूइड्स के बीच में जो हॉट फ्लूइड की आप लेयर देख पा रहे हैं, ये आपस में हीट ट्रांसफ़र कर लेते हैं because इनके बीच में टेम्परेचर का जो डिफरेंस होता है वो कहीं ज़्यादा होता है। तो जब कभी दो पदार्थों के बीच में तापमान का अंतर आता है या टेम्परेचर डिफरेंस क्रिएट होता है, वो अपनी हीट एक दूसरे से साझा करते हैं। इस वीडियो से रिलेटेड PDFs, डायग्राम आपको मिल जाएंगे मेरे telegram channel पे। telegram channel का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। लाइक ठोकी दबा के।